Hello students, welcome back to my YouTube channel let's do it. तो आज हम करेंगे क्लास टेन के एक्सरसाइज आर फोर का इंडाइसेस एंड पावर्स, Ghatank और घात, जो कि क्वेश्चन नंबर थ्री है। सिंप्लीफाई करना है, सरल करो। क्या करेंगे? सरल करना है, इसे सिंप्लीफाई करना है। क्वेश्चन नंबर वन है, यहाँ में दिया गया है माइनस थ्री का power two into minus five का पावर में टू दे दिया गया है। तो इसे हम, हमें पता है ये माइनस का स्क्वायर करते हैं, मतलब जब भी माइनस रहेगा उसको इवन, इवन नंबर रहेगा, इवन मतलब सम। हमने, मैंने बताया था कि जब भी पावर में किसी भी चीज़ का पावर में अगर स्क्वायर हो, स्क्वायर हो मतलब माइनस में हो तो क्या बन जाता है? प्लस बन जाता है। क्या बन जाता है? प्लस। तो ये भी क्या हो जाएगा? प्लस। और थ्री का स्क्वायर कितना होता है? नाइन। थ्री का स्क्वायर कितना होता है? नाइन। और यहाँ में फाइव, ये भी तो पावर क्या है? सम है, इवन है, तो इवन है तो मतलब ये क्या बन जाएगा? प्लस बन जाएगा। और फाइव का स्क्वायर कितना हो जाएगा? ट्वेंटी फाइव। और इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो टू टू फाइव हो जाएगा। तो ये रहा आपका आंसर। तो आइए अब क्वेश्चन नंबर टू करते हैं। तो आइए अब क्वेश्चन नंबर टू करते हैं। हमें दिया गया है टू का पावर में क्यूब दिया गया है। टू का पावर में क्यूब मतलब टू का क्यूब कितना होता है और into two, to the power whole power कितना दिया है? फोर। तो यहाँ पर टू का पावर कितना होता है? क्यूब। तो क्यूब होने से क्या, टू का क्यूब कितना होता है? एट। तो यहाँ पे एट लिख दिए, फिर टू का टू लिखेंगे, ऊपर में होल पावर कितना था? फोर। अब यहाँ पर क्या करेंगे? टू इंटू एट कितना हो जाता है? टू एट जा सिक्सटीन, कितना हो जाता है? सिक्सटीन। और ऊपर में पावर कितना था? फोर, फोर लिख देंगे। अगर फोर का अगर सिक्सटीन फोर टाइम्स है, फोर का फोर पावर में है, सिक्सटीन पावर फोर दिया गया है, तो सिक्सटीन को फोर टाइम्स लिखेंगे, कितने में? फोर टाइम्स। और इसको सब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा six five five three six. ये रहा आपका आंसर। इसे गुना करने पर, मल्टीप्लाई करने पर इतना आंसर आ जाएगा। तो आइए अब क्वेश्चन नंबर थ्री करते हैं। यहाँ पर दिया गया टू का पावर में नोट दिया गया है जीरो, टू का थ्री का पावर में नोट मतलब जीरो, फोर का पावर में नोट, नोट मतलब जीरो। तभी हमें क्या करेंगे, मैंने बोला था जब भी किसी का पावर में नोट हो, किसी भी नंबर का पावर में नोट हो, तो हमेशा क्या होता है, उसका वैल्यू वन होता है। मान लो कोई भी संख्या है, कोई भी नंबर नाइन का पावर में भी नोट है तो उसका वैल्यू कितना होता है? वन। तो इन सब इसका टू का पावर में नोट है तो उसका वैल्यू कितना वन, इसका वैल्यू कितना होगा वन, इसका भी पावर में नोट है मतलब इसका वैल्यू कितना वन, तो वन इंटू वन इंटू करेंगे तो वन। ये रहा आपका आंसर। तो आइए अब क्वेश्चन नंबर फोर करते हैं। हमें five by eight to the power minus seven into eight by five to the power minus four दिया गया। जब भी माइनस में दिया हो तो रूल था ए बाई बी और ऊपर में माइनस में कुछ भी दिया हो, माइनस में कोई भी नंबर, मान लो मैंने वन दे दिया यहाँ पे, तो ये माइनस को प्लस करने के लिए नीचे वाला कहाँ चला जाता है, ऊपर, ऊपर वाला नीचे, मतलब ऊपर में ये ऊपर चला जाएगा बी और नीचे ऊपर वाला क्या जो ए है वो कहाँ आ जाएगा नीचे, तो ये माइनस प्लस बन जाता है। तो ये रूल है, तो इसी रूल के अनुसार करेंगे तो नीचे यहाँ में माइनस है तो नीचे वाला कहाँ चला जाएगा ऊपर, और ऊपर वाला कहाँ नीचे, और ये माइनस क्या बन जाएगा प्लस सेवन बन गया। अब यहाँ पे ऐसे ही करेंगे, ये भी ऊपर ऊपर वाला नीचे आ जाएगा, नीचे वाला ऊपर, टू दी पावर फोर हो गया, पावर प्लस में हो गया। अब यहाँ पे क्या करते हैं कि ये एट टू दी पावर हम सेवन लिख सकते हैं, ये जो सेवन है इसके ऊपर भी है, इसके ऊपर भी, होल पावर है ना, मतलब इसके ऊपर भी है, इसके ऊपर भी है। फाइव का पावर में हम सेवन लिख सकते हैं, ये फिफ्टी सेवन है, ये फाइव का पावर में सेवन है। हाँ, फिर यहाँ पर फाइव टू दी पावर क्या लिख सकते हैं फोर, और एट टू दी पावर क्या लिख सकते हैं फोर। अब यहाँ पे शॉर्टकट में देखते हैं कि यहाँ में ये एट है, एट से एट जब भी ऐसे टू बाई थ्री हो और फाइव बाई टू हो, कुछ भी हो, तो ये वाला जब मल्टीप्लाई हो बीच में क्या है, जैसे यहाँ में मल्टीप्लाई, यहाँ में मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई से तिरछा में हो कैंसिल हो जाता है, ऐसे ऐसे कैंसिल, ये कैंसिल नहीं हो रहा है तो नहीं काटेंगे, ये तो कैंसिल हो गया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इसको भी ऐसे काट देते हैं, दोनों सेम है, बेस सेम है तो कट जाएगा। ये फोर जो है, फोर से यहाँ पे सेवन है तो फोर कैंसिल हो जाएगा, यहाँ का से यहाँ का फोर क्या हो जाएगा कैंसिल, यहाँ में कैंसिल तो बच जाएगा कितना, थ्री बच जाएगा। यहाँ में फोर से ये फोर, यहाँ में फोर था, वो ये सेवन में से फोर कैंसिल हो जाएगा, बचेगा कितना थ्री, तो यहाँ पे एट का पावर में क्या बचा थ्री। अब इसीलिए ऐसे ही यहाँ में फोर टाइम्स है तो यहाँ में कितना बचेगा थ्री बचेगा, तो फाइव का पावर कितना थ्री बचा। अब यहाँ पे ये सब कैंसिल हो गया, ये कुछ नहीं बचा, यहाँ में कुछ नहीं बचा, ये टोटल कैंसिल, ये भी कैंसिल, यहाँ में थ्री बचा, यहाँ में फाइव का पावर क्यूब। तो हमें पता है, तो हमें पता है एट का पावर क्यूब का वैल्यू कितना होता है, एट का पावर क्यूब मतलब फाइव ट्वेल्व, और फाइव का क्यूब कितना होता है वन ट्वेंटी फाइव। तो ये रहा आपका आंसर।